नमस्कार, Political Baba में आपका स्वागत है। आज चर्चा करेंगे विपक्षी पार्टियों के गठबंधन को लेकर के। कई महत्वपूर्ण घटनाएं घटी है। पहली बार Nitish Kumar बिहार के मुख्यमंत्री अपने उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के साथ दिल्ली आते हैं और कांग्रेस अध्यक्ष खरगे से उनकी मुलाकात होती है। साथ में इस बैठक में राहुल गांधी भी होते हैं और जेडीयू के तरफ से ललन सिंह भी होते हैं और बाकी नेता भी रहते हैं। यानी कांग्रेस गठबंधन की ये एक बैठक थी, ऐसा आप कह सकते हैं, क्योंकि बिहार के महागठबंधन में जेडीयू भी है, आरजेडी भी है और कांग्रेस भी है। और ये पहली बैठक है, ये इसको एक शुरुआत के तौर पर माना जा रहा है। बैठक के बाद Nitish Kumar ने कहा कि हमें सबको साथ आने की ज़रूरत है, सभी समान विचारधारा के लोगों को साथ आना चाहिए। अब आपको बता दूं कि यहाँ पे इस मीटिंग की जो है महत्ता क्यों बढ़ जाती है। इस मीटिंग की ये महत्ता इसलिए बढ़ जाती है कि आ, इस मीटिंग में कई बातें तय हुई हैं और इन बातों के बाद ऐसा लगता है कि Nitish Kumar जो है एक बार फिर से दिल्ली की राजनीतिक में राजनीति में इंटरेस्टेड हो गए हैं। यानी यहाँ की राजनीति में उनको लगता है कि अभी भी बिहार से बैठ कर के काफ़ी कुछ किया जा सकता है। आज के बैठक में ये तय हुआ कि Nitish Kumar जो है वो उन पार्टी के नेताओं से मिलेंगे जिसके कांग्रेस के साथ रिश्ते अच्छे नहीं हैं। चूँकि Nitish Kumar को अनुभव है, वो बीजेपी गठबंधन में रह चुके हैं, यानी कांग्रेस के विरोध वाले गठबंधन का हिस्सा रहे हैं और कई ऐसे नेताओं से उनकी मुलाकात है या दोस्ती है या राजनीतिक रूप से ताल्लुकात है जो कि कांग्रेस विरोध के लिए जाने जाते हैं। इसलिए Nitish Kumar से कहा गया है कि आप mamata banerjee जो है तृणमूल कांग्रेस की mamata banerjee से बात करेंगे, आप चंद्रशेखर राव से बात करेंगे जो कि टीआरएस के नेता हैं, और आप arvind kejriwal से भी बात करेंगे। दिक्कत यह है यहाँ पर कांग्रेस के साथ कि इन तीनों राज्यों में, यानी आप बंगाल की बात कर लें, आप दिल्ली की बात कर लें, आप तेलंगाना की बात कर लें, यहाँ पे कांग्रेस की इन पार्टियों के साथ सीधी टक्कर है। जब विधानसभा के चुनाव होते हैं तो कांग्रेस बनाम टीएमसी होता है और कांग्रेस बनाम टीआरएस जो है वो तेलंगाना में होता है। दिल्ली में कांग्रेस बनाम आम आदमी पार्टी होती है। पंजाब में भी चुनाव होगा तो कांग्रेस बनाम आम आदमी पार्टी होगी। ये तीनों पार्टियां जो है, चारों पार्टियां आपस में किसी गठबंधन में नहीं रही है। तो Nitish Kumar को यह जिम्मा दिया गया, क्योंकि आपको याद दिला दूं कि कुछ महीने पहले जो है चंद्रशेखर राव पटना गए थे, एक साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने Nitish Kumar के साथ किया था। ढेर सारी बातें हुई थी कि एक नए गठबंधन की चर्चा हो रही है, क्योंकि चंद्रशेखर राव जो है नॉन कांग्रेस नॉन बीजेपी जो है वो गठबंधन को एकजुट करने में जो है जुटे हुए हैं और ऐसे नेताओं से मिलते रहते हैं। तो एक ताल्लुकात जो है nitish kumar के चंद्रशेखर राव के साथ है, इसलिए उनको कहा गया कि उनसे बात करें। nitish kumar के mamata banerjee के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, दोनों अगल बगल का राज्य हैं, ऐसा आप कह सकते हैं। भले ही अब झारखंड बिहार के साथ नहीं है, लेकिन झारखंड से पश्चिम बंगाल की सीमा लगती है, इस लिहाज से वो महत्वपूर्ण है। इसमें जो है वो हेमंत सोरेन भी जो है काफ़ी मददगार साबित हो सकते हैं। अब ये भी तय हुआ कि कांग्रेस जो है अपने एलाइज जो हैं, जो उनके गठबंधन में है, जैसे एनसीपी हो यानी शरद पवार के साथ, स्टालिन यानी डीएमके के साथ और लेफ्ट पार्टियां, इनके साथ बैठ करके भी अब जो 2024 के पहले क्या सीट शेयरिंग होनी चाहिए, क्या मुद्दे होने चाहिए, इस पर बैठक करेंगे। और इस महीने के अंत में सभी विपक्षी दल जो कि जो कि एक समान विचारधारा वाले हैं, अभी फ़िलहाल यही कहा गया है, उनकी एक बैठक दिल्ली में आयोजित की जाएगी, जिसमें कि कहा गया है कांग्रेस को लीड लेने के लिए। क्योंकि देखिए, जेडीयू के भले ही 16 सांसद हैं, लेकिन विधानसभा में आरजेडी सबसे बड़ी पार्टी है, लेकिन उसके एक भी सांसद नहीं है। लेकिन उसी तरह बिहार में कांग्रेस कुछ नहीं है, लेकिन केंद्र में जो है यदि देश भर में देखें तो कांग्रेस एक बड़ी पार्टी है। उसी तरह अब आम आदमी पार्टी दिल्ली में सत्ता में है और पंजाब में सत्ता में है, लेकिन उसके पास एक भी सांसद नहीं है, लेकिन वो दो राज्यों में मजबूत दिखती है। तो इसलिए इन सभी दलों के नेताओं को भी इकट्ठा करके एक कुनबा जोड़ने की कोशिश की जा रही है, जिसमें कि शुरुआत जो है वो nitish kumar के और खरगे साहब के मिलने से भी, इसमें तेजस्वी यादव भी थे और तेजस्वी यादव को ये जिम्मा दिया गया है कि वो उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव से बात करें, क्योंकि आप यदि किसी भी मोर्चे की बात करते हैं उसमें समाजवादी पार्टी का होना ज़रूरी है, क्योंकि उत्तर प्रदेश एक बहुत बड़ा राज्य है। विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी का अच्छा प्रदर्शन रहा है, मतलब वो सत्ता में आने की बात कर रहे थे, लेकिन उनका गठबंधन जो है वो जयंत चौधरी के पार्टी से है। तो अखिलेश यादव जो है वो तेजस्वी उनको मनाने की कोशिश करेंगे कि वो भी इस जो है विपक्ष का मोर्चा बन रहा है उसका हिस्सा बने। कुछ ऐसी पार्टियां हैं जिसको फ़िलहाल जो है ये विपक्ष की पार्टियां छूना नहीं चाहती है, जैसे आंध्र प्रदेश में जगन रेड्डी की पार्टी है, फ़िलहाल उनसे वो अभी फ़िलहाल तुरंत वो उनसे कोई डायलॉग नहीं करना चाहती है। उसी तरह नवीन पटनायक की जो पार्टी है उड़ीसा में, उनसे भी वो कोई अभी फ़िलहाल कोई तुरंत जो है वो चैनल खोलने की बात नहीं कर रहे हैं। जहाँ तक जगन मोहन रेड्डी के वाईएसआर कांग्रेस की बात है, ये जो कांग्रेस है और बाकी पार्टियां ने ये तय किया है कि जैसे ही आंध्र प्रदेश में बीजेपी और तेलुगु देशम यानी चंद्रबाबू नायडू के पार्टी का गठबंधन होगा, उसके बाद वो जगन मोहन रेड्डी से बात करेंगे। जहाँ जगन मोहन रेड्डी का नाम मैं इसलिए ले रहा हूँ बार बार कि आंध्र प्रदेश में अभी भी 22 सांसद जो हैं वो उन्हीं के उन्हीं के पार्टी के हैं। तो यदि देखें तो देश भर में जब एक एक सांसद के की बात होगी तो जगन मोहन रेड्डी जो है एक प्लेयर बन के उभरेंगे और पिछले जो पाँच साल का एक्सपीरियंस रहा है वो संकट के समय में राज्यसभा में जो है वो बीजेपी को मदद करते रहें गाहे बगाहे। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए एक शुरुआत कर दी गई है और अलग-अलग नेताओं को अलग-अलग जिम्मा दे दिया गया है और उम्मीद की जानी चाहिए कि जिस रणनीति के साथ विपक्ष इस बार कोशिश कर रहा है, यदि आपसी जो है अहंकार को यदि विपक्षी दल दूर रख देते हैं थोड़ी देर के लिए और उन राज्यों में जहां वो एक दूसरे के खिलाफ लड़ते हैं, जैसे बंगाल में कांग्रेस mamata banerjee के खिलाफ लड़ती है, लेफ्ट पार्टी वामपंथी दल के साथ कांग्रेस का त्रिपुरा में गठबंधन होता है, लेकिन केरला में एक दूसरे के खिलाफ लड़ते हैं। तो इन अहंकारों को यदि वो राष्ट्रीय स्तर पर वो अलग रख पाएंगे तो शायद एक मोर्चा बनाने में वो सफल हो पाएंगे। और फिलहाल आपको एक चीज़ और बता दूं कि नेता पद के लिए फ़िलहाल इस पर कोई बातचीत नहीं हो रही है कि इस इस गठबंधन की अगुवाई कौन करेगा, लेकिन एक शुरुआत जो है राजनीति में अच्छे पहल के साथ nitish kumar ने दिल्ली में आके की है। देखते हैं इसका अंजाम क्या होता है। Political Baba में आज इतना ही। Manoranjan Bharati को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।